मैं भारत को भारती अताकी माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ एक अंग्रेज था उसका नाम था जी डबलू लेटनर उसने भारत की सिच्छा जवस्था पर सबसे बड़ा सर्वेक्शन किया और उसने ये कहा कि भारत में 97% लिटरेशी रेट है 1823 के आसपास ही बात हुई 97 प्रतिशत साक्षर्ता है पूरे भारत एक थामस मुन्रो नाम का अंग्रेज अधिकारी था उसने दक्षर भारत का सर्वे करा है सिच्छा का और वो कहता है कि यहां की साक्षर्ता तो 100% दक्षर भारत और मुन्रो और लिट्मेर की जो रिपोर्ट्स हैं वो अभी भी मौजूद हैं हम पढ़ सकते हैं ब्रिटिश पार्लिमेंट में हैं बारत में भी हैं आर्काइब्स में हैं इन रिपोर्टों को पढ़कर हैरानी होती है कि एक भी गाओं ऐसा नहीं था इस देश में 1823 तक जहां गुर्कुल ना हो इस्कूल ना हो कई कई गाओं में तो दो दो गुर्कुल थे और उस जमाने में सामान ने गाओं की संख्या साथ लाग बत्ती सदार के आसपास थी इतने ही गुर्कुल थे इतने ही स्कूल थे और पाँ साल की उमर से लेकर बच्चे पढ़ना शुरू करते थे मुझे बहुत हैरानी देने वाला एक सबते पता चला जब मैं ये रिपोर्ट्स पढ़ता था कि भारत के गुर्कुल में किसी भी विद्यार थी को जब दाखिला मिलता था तो उसकी उमर उस दिन पाँच स पाँच महीने पाँच दिन पाँच घंटे इतनी उमर पूरी होई तब विद्यारती को बरती कराया जाए उसके पहले बरती नहीं हो सकता इसके पीछे कोई गहरे कारण रहे होंगे उनको ढूमने की जरूरत थे अभी तो भारत पर बहुत ज्यादा रिसर्च करने की जरू दूकलों में जो बच्चे पढ़ते थे वो 14 साल तक पढ़ते थे सामने रूप से और उनको कई विशे पढ़ाया जाते थे वेदों तो पढ़ाई जाते थे गणित पढ़ाया जाता था एस्ट्रोफिजिक्स पढ़ाई जाती थी एस्ट्रोनॉमी पढ़ाई जाती थी कैमि तो प्राधमे इक सिक्षा होती थी मादमे इक सिक्षा भी होती थी और उच्छ इक्षा के 14000 से जाधा कॉलेज ते अठारे सो तेई स्क नहीं बहुत तक हम दो दो ही विश्विद्यालों के नाम सुने तक्षिला और नालंडा यह तो बहुत पुरानी कहानी है नहीं 175 साल पहले के सेखुरों विश्व विद्यालें के नाम गिना सकता हूं, 175 साल पहले, समय की कमी है, इसलिए इसको पॉइंड अप करना है मज़े दि, विश्व विद्याले थे, डिग्री कॉलेजिस थे, प्राइमरी स्कूल्स थे, सेकंडरी स्कूल्स थे, गुर्कुलों के ना राजा गुरुकुल नहीं चलाते थे, गुरुकुलों को समाच चलाते, और समाच कैसे चलाता था, हर गाउं में गुरुकुल के नाम एक जमीन बनाई जाते थे, मान्यम भूमी कहते थे उसको, उस भूमी में जितना उत्पादन होगा वो सब गुरुकुल के लिए जाए, और और बचेगा तो मंदिर के लिए जाए पिर कई बार किसी गाओं में मंदिर के पास सर्प्लस हो जाता था तो गुर्कुल को देता था गुर्कुल के पास सर्प्लस हो मंदिर को देता था ऐसे जब राजाओं में नहीं की है इस देश की सिक्षा व्यवस्था प्रजा ने की और आपको एक interesting fact बताऊं कि जब 1823 में भारत में 100% literacy दक्षुन में थी 97% उत्तर भारत में literacy थी उस समय इंग्लेंड में कोई पढ़ता नहीं था इंग्लेंड में पहला इस्कूल जो शुरू हुआ पढ़ाई का वो 1868 में शुरू हुआ पहला इस्कूल 1868 में और हमारे 1823 में 732,000 से ज़्यादा इस्कूल थे 1868 में पहला इस्कूल शुरू हुआ लंदन में वो भी चर्च के पिछवारे में और इस इस्कूल में एक ही सब्जेक्ट था थियोलाजी दर्म शास्तर पढ़ाते थे मने बाइबल और कुछ भी और यहां एके गुर्गुल में 18 विशे पढ़े जाने हैं